गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं नवनीता। तो मैं अभी निभान के लिए टिफ़िन बना रही हूँ, Chillipasta मैंने आज बनाया। मैंने वो वाइट वाला Pasta नहीं बनाया, मेरे पास आज यही था तो मैंने Chillipasta बनाया। मैं Pasta में सारे वेजिटेबल ज़्यादा यूज़ कर रही हूँ कि इसलिए कि ये थोड़ा हेल्दी रहे। तो इसमें मैंने गार्लिक और जिंजर डाला है। उसके बाद उसको ज़्यादा नहीं भूनूँगी, उसके बाद सारे वेजिटेबल्स भी डाल दूँगी। पहले मैंने गाजर और बीन्स को डाला क्योंकि ये थोड़ा सा नरम होने में टाइम लगता है। और इसको डालने के बाद, इसके बाद मैं इसमें बाकी सारे जो वेजिटेबल्स होते हैं उसको भी डाल दूँगी। लेकिन ये सारे चीज़ को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, जैसे आप चिली चिली चिकन बनाते हैं उसी तरह।
अब ये सारे हल्का सा फ्राई हो चुका है। अब मैं इसमें बाकी वेजिटेबल्स डाल रही हूँ, जैसे कॉर्न, कैप्सिकम एंड ऑनियन। ये सबको मैं थोड़ा बाद में डालती हूँ क्योंकि इसका क्रंचीनेस थोड़ा अच्छा लगता है, मुंह में लगने से अच्छा लगता है। इसको ज़्यादा नहीं फ्राई किया जाता है। और कॉर्न तो बच्चे लोग को बहुत पसंद है, इसलिए मैंने कॉर्न ऐड किया है। इसमें अब मैं पानी डाल दी। पानी आप ज़्यादा नहीं डालिएगा, जस्ट थोड़ा सा इसे ग्रेवी ग्रेवी लगने के लिए, सॉफ्टनेस लगने के लिए बस। अब मैं सॉल्ट, विनीगर और सोया सॉस और इसमें मैंने टमाटो सॉस भी डाला है।
अब ये सारे सॉस डालने के बाद मैं इसमें ब्लैक पेपर और शुगर ऐड करूँगी। ब्लैक पेपर तो चाइनीज़ आइटम में यूज़ किया ही जाता है और शुगर मैं डालती हूँ थोड़ा सा टेस्ट इन्हेंस करने के लिए। आप ये मत सोचिएगा कि शुगर डालने से ये मीठा हो जाएगा, नहीं, मीठा नहीं होगा, जस्ट टेस्ट अच्छा होगा। अब ये सारे चीज़ मैं डालने के बाद इसमें इसको मैं ढक दूँगी क्योंकि ढकने से थोड़ा सा ये वेजिटेबल्स जो होंगे वो नरम हो जाएंगे। अब मैं इसको ढक रही हूँ, मैक्सिमम फाइव मिनट्स के लिए मैं इसको ढक देती हूँ। अब ये है कॉर्नफ्लावर, मैंने टू स्पून्स कॉर्नफ्लावर लिए हैं, इसको मैंने ठंडा पानी में घोल लिया है। कॉर्नफ्लावर यूज़ करने से थोड़ा सा स्टिकीनेस आता है, ये पानी पानी नहीं लगता है, खाने में अच्छा लगता है। अब मैं इसमें बॉइल्ड Pasta मिला दूंगी और बॉइल्ड Pasta मिलाने के बाद मैं एक से दो मिनट इसको पकाऊंगी। उसके बाद मैं इसमें कॉर्नफ्लावर का पेस्ट भी मिलाऊंगी, उसको भी मिलाने के बाद मैं एक से दो मिनट तक पकाऊंगी। लीजिए बन गया आपका Pasta। आप इसको गरम-गरम सर्व करिए। तो ये मेरे बेटे का टिफ़िन था। आप प्लीज़ मुझे बताइएगा आपको ये कैसा लगा। ये सच में बहुत टेस्टी बना था। आप भी एक बार बना के मुझे please do like share comment करिए और मुझे इसी तरह लव एंड सपोर्ट देते रहिए कि मैं और भी वीडियो आपके सामने ला सकूं। तो ये है Chillipasta।